Hello friends, welcome to nexgen IRCTC YouTube channel. So आज के वीडियो में हम जानेंगे IRCTC का अकाउंट सस्पेंड क्यों हो जाता है और उसे दोबारा एक्टिवेट कैसे कर पाएंगे। इसके बारे में और जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसमें डिटेल्स में समझाया हमने, आप उसको भी चेक कर सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो do like share and subscribe nexgen IRCTC YouTube channel. Let's start the video. IRCTC का अकाउंट दो तरीके से सस्पेंड होता है, पहला आप करते हो और दूसरा IRCTC करता है। IRCTC account suspend क्यों करता है इसके बारे में जानते हैं। जब हम IRCTC से आईडी बनाते हैं तब हर किसी को छः टिकट बुक करने को मिलता है वन मंथ में। अगर आप आधार कार्ड से लिंक कर देते हैं तो आप बारह टिकट बुक कर सकते हैं। यहाँ पर क्या होता है, आपने आधार कार्ड लिंक नहीं किया और आप हर महीने छः छः टिकट बुक करते रहते हो। आप अपना और फैमिली का करते हो तो IRCTC को लगता है कि आपने अपना ही टिकट बुक कर रहा है। अगर हर बार एक नए नाम से टिकट बुक कर रहे हो तो IRCTC को लगता है कि आप अपनी पर्सनल आईडी को प्रोफेशनल तरीके से यूज़ कर रहे हो। ऐसे में आपकी आईडी आपको बिना इन्फॉर्म किए बंद किया जाता है IRCTC के द्वारा। और भी कई रीज़न है। ऑटोफिल ये इलीगल नहीं है, ऑटोफिल हम इस्तेमाल करते हैं, ऑटोफिल इस्तेमाल करना इलीगल नहीं है। IRCTC का कहना है कि ये इलीगल नहीं है, लेकिन इसे भी आपकी आईडी को सस्पेंड किया जा सकता है। IRCTC का कहना है कि आप कोई ब्राउज़र का इस्तेमाल करते हैं, जैसे गूगल क्रोम, फायरफॉक्स हो गया, या फ़ोन का कोई भी ब्राउज़र इस्तेमाल करते हो तो ब्राउज़र के अंदर आप अपनी आईडी या पासवर्ड को सेव करके रखते हो तो आपकी आईडी को सस्पेंड कर दिया जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं है, जैसा ही आपने सेव किया वैसे ही सस्पेंड कर देंगे। अगर सेव है तो हटा दीजिए। ऐसे कैसे हटाना है तो आप अगर फायरफॉक्स का इस्तेमाल करते हो तो यूज़र डिटेल पर बैंक की आईडी पासवर्ड सेव होते हैं, तो आपको एक पेज मिल जाएगा, गूगल पर सर्च करके वहाँ से हटा दीजिए। अगर आपने IRCTC को सेव करके रखा है तो इसे भी आपकी आईडी को सस्पेंड किया जा सकता है। और कई रीज़न है, जैसे आईडी बनाते वक्त डिटेल्स गलत देते हो, फिर IRCTC को लगता है कि तुम्हारे नाम से बहुत सारी आईडी है, तो ऐसे में भी आपके आईडी को बंद किया जा सकता है। तो अगर आपके नाम से बहुत सारी आईडी है तो आप उन आईडी को बंद कर दीजिए, सिर्फ एक ही आईडी रखें, नहीं तो आपको कई परेशानियां आ सकती है। अगर आप IRCTC की आईडी को खुद से डीएक्टिव कर देते हैं, जैसे कि प्रोफाइल में जा कर के सस्पेंड यूज़र हो तो रिलीज़ डॉक्यूमेंट हो तो यहाँ पर आप क्लिक कर देते हैं, तो ऐसे में भी आपकी आईडी बंद हो जाएगी। अगर ये जाने अनजाने में से हुआ है तो आप IRCTC से हुआ है तो आप इसे एक्टिवेट कैसे करोगे? देखिए, अगर आपका आधार कार्ड IRCTC से लिंक है तो आपका अकाउंट सस्पेंड हो जाता है, तो आप उस आधार कार्ड से दूसरी आईडी नहीं बना सकते। IRCTC खुद से सस्पेंड करता है तो आपको भी नहीं पता आपकी आईडी सस्पेंड हो चुकी है। अगर आप नई आईडी बनाते हैं तो कैसे बनेगा? यहाँ पर आपको IRCTC को मेल करना होगा कि जो मेरी आईडी है उसे डॉक्यूमेंट्स को रिलीज़ कर दो, उस डॉक्यूमेंट से एक आईडी बना पाऊँगा। लेकिन यहाँ पर ध्यान देना है कि आपका यूज़ हुआ mobile number या फिर यूज़ हुआ ईमेल आईडी जो है, उस mobile number या ईमेल आईडी से IRCTC में कोई भी या कभी भी आईडी नहीं बना पाएंगे, ऐसा IRCTC का कहना है। तो आप कभी भी इस्तेमाल किया हुआ mobile number या ईमेल आईडी को दोबारा से यूज़ नहीं कर पाएंगे, उसे नई आईडी नहीं बना पाएंगे। और अगर आपकी आईडी IRCTC suspend कर देता है तो आपका डॉक्यूमेंट फंसा रहता है, तो उस डॉक्यूमेंट से भी आप आईडी नहीं बना सकते हो। तो इसके लिए आपको मेल करना होगा IRCTC को और यहाँ पर आपको ये भी रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि मेरी आईडी को आपने सस्पेंड कर दिया है, आप इसे एक्टिवेट कीजिए। अगर मुझसे लीगल एक्टिविटी हुई है तो मैं आगे से ध्यान रखूँगा, ऐसा आपको IRCTC को लिखकर मेल करना होगा। IRCTC खुद से सस्पेंड करता है तो आपको भी नहीं पता आपकी आईडी सस्पेंड हो चुकी है। अगर आप नई आईडी बनाते हैं तो कैसे बनेगा? यहाँ पर आपको IRCTC को मेल करना होगा कि जो मेरी आईडी है उसे डॉक्यूमेंट्स को रिलीज़ कर दो, उस डॉक्यूमेंट से एक आईडी बना पाऊँगा। लेकिन यहाँ पर ध्यान देना है कि आपका यूज़ हुआ मोबाइल नंबर या फिर यूज़ हुआ ईमेल आईडी जो है, उस मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी से IRCTC में कोई भी या कभी भी आईडी नहीं बना पाएंगे, ऐसा IRCTC का कहना है। तो आप कभी भी इस्तेमाल किया हुआ मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी को दोबारा से यूज़ नहीं कर पाएंगे, उसे नई आईडी नहीं बना पाएंगे। और अगर आपकी आईडी IRCTC suspend कर देता है तो आपका डॉक्यूमेंट फंसा रहता है, तो उस डॉक्यूमेंट से भी आप आईडी नहीं बना सकते हो। तो इसके लिए आपको मेल करना होगा IRCTC को और यहाँ पर आपको ये भी रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि मेरी आईडी को आपने सस्पेंड कर दिया है, आप इसे एक्टिवेट कीजिए। अगर मुझसे लीगल एक्टिविटी हुई है तो मैं आगे से ध्यान रखूँगा, ऐसा आपको IRCTC को लिखकर मेल करना होगा। तो IRCTC आपकी आईडी को एक्टिवेट कर देगा और चाहे तो आप अपना डॉक्यूमेंट भी रिलीज़ कर सकते हैं, लेकिन आपने अपनी आईडी को सस्पेंड कर दिया है यानी कि डॉक्यूमेंट रिलीज़ कर दिया है तो आप उस आईडी को IRCTC को मेल करने पर भी एक्टिवेट नहीं करेगा।
Thanks for watching this video.